नमस्कार, Niti's Cooking में आपका स्वागत है। ये देखिए खूबसूरत सी चीज़ क्या है ये? ये है राजस्थान की मशहूर खूबसूरत जाडी रोटी। इसको chutki roti भी बोलते हैं, इसको khoba roti भी बोलते हैं। जब इसके ऊपर घी डाल के इसको खाते हैं, जब इसके खड्डों में ये घी भर जाता है ना, बहुत ही खस्ता और बहुत ही टेस्टी लगती है, बिल्कुल बिस्किट और मटरी की तरह। मैं आपको इस roti के बनाने के कई सारे ट्रिक बताऊंगी ताकि आप इसको आसानी से घर में बना सकें। मैं यही चाहती हूँ कि मेरी रेसिपी हर कोई अपने घर में ट्राई कर सके, तो आप भी बनाइएगा ये खूबसूरत roti घर में। तो चलिए नया फ्लेवर टेस्ट कर लेते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए। नोटिफिकेशन बेल प्रेस करके ऑल पे क्लिक कीजिए ताकि सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सकें। तो इस roti को बनाने के लिए हमें चाहिए गेहूं का आटा, जो हमारे घर में हम जिससे roti बनाते हैं वो दो कप यहाँ पर गेहूं का आटा लीजिए। इसमें डालेंगे हम नमक स्वाद अनुसार और डालेंगे वन टेबल स्पून अजवाइन। इसे हथेलियों पे लेके थोड़ा सा रगड़ दीजिए, उसके बाद इसमें डालिए। बहुत ही अच्छी खुशबू आती है इससे। बस अब इस आटे को पहले हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि नमक अजवाइन सब तरफ फैल जाए अच्छे से। अब इसमें डालेंगे मोइन तेल, जिससे ये roti एकदम खस्ता बनेगी। वन फोर्थ कप मैं इसमें लगभग तेल डाल रही हूँ, कोई सा भी तेल डाल सकते हैं। अब इस तेल को भी पहले हमें अच्छे से मिक्स करना होगा। तेल डालने के बाद क्या होता है कि ये roti बहुत ज़्यादा खस्ता हो जाएगी और खाने में आसानी हो जाएगी, क्योंकि ये roti थोड़ी सी मोटी बनती है। देखिए आटे की कुछ इस तरह से बाइंडिंग हो जानी चाहिए, मुट्ठी बन जानी चाहिए, बस ये इसकी पहचान है। इतना हमें मोइन डालना है बस। अब इसके बाद हम इसका आटा लगाएंगे, थोड़ा सा इसका टाइट आटा लगाएंगे। roti जैसा नरम भी नहीं होना चाहिए, पूड़ी जैसा टाइट भी नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा सेमी होना चाहिए। बीच का आटा लगाएंगे लेकिन थोड़ा सा टाइट, तभी ये roti बहुत अच्छे से बन पाएगी। ये roti पहले तो पारंपरिक तौर से चूल्हे पर बनाई जाती थी, जो धीरे धीरे करके सिकती थी और बहुत ही बढ़िया उसमें सौंधी सौंधी खुशबू आती थी चूल्हे की। पर अब आजकल चूल्हे वगैरह तो है नहीं, तो मैं आपको दो तरीके से बताऊंगी। माइक्रोवेव में भी बनाना बताऊंगी आप, और इसके अलावा गैस के ऊपर भी बनाना बताऊंगी। देखिए आटा कुछ इस तरह का लगना चाहिए, बस इस तरह का, बहुत ज़्यादा नरम भी नहीं है, बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं है। अभी इस आटे को हम थोड़ा सा रेस्ट करने देंगे, लगभग दस मिनट के लिए। इसको थोड़े से मॉइस्ट कपड़े से ढक के छोड़ दीजिए। जब दस मिनट हो जाए तो आटे को एक बार खोल करके फिर से एक बार हल्का सा नीट कर लीजिए, थोड़ा सा गूंद लीजिए ताकि आटा और भी अच्छा सा चिकना हो जाएगा। अब इसको मैं दो पार्ट में डिवाइड कर रही हूँ, दो roti बन जाएंगी। दो कप आटा लिया है तो उसमें दो roti आराम से बन जाती हैं। ये roti थोड़ी मोटी बनती है तो थोड़ी मोटी सी इसकी लोई या पेड़ा बनेगा। देखिए मैंने इसको थोड़ा सा नीट करके एक चिकनी सी बढ़िया सी मोटी सी लोई बना ली है। अब आप चाहें तो इसको सूखे आटे की हेल्प से बेलिए इस तरह से, और या चाहे तो चकले पर तेल लगा करके किसी भी तरीके से बेल सकते हैं। ये चिपकती नहीं है क्योंकि ये थोड़ी सी टाइट आटे की roti है। बस अब आपको इसको थोड़ा मोटा ही बेलना है। मैं आपको इसकी थिकनेस बताऊंगी। पहले कभी राजस्थान में लोग बिजनेस करने के लिए जाते थे तो इस तरह की जाडी roti बना करके ले जाते थे। एक एक महीने तक ये roti ख़राब नहीं होती है। मोइन बहुत अच्छे से इसमें नमकीन है, ये अजवाइन वगैरह सब है, देखिए roti हमारी बिल गई है, बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं करनी है क्योंकि फिर पतली हो जाएगी। इतनी roti ये मोटी होनी चाहिए, थिकनेस देख लीजिए इस तरह की होनी चाहिए। अब कोई भी तवा घर में हो उसको मीडियम फ्लेम पर पहले गर्म कर लीजिए। अब ये roti इसके ऊपर डाल दीजिए। अब कर दीजिए गैस को थोड़ा सा लो, क्योंकि हमें इस roti को धीरे धीरे सेकना है लो फ्लेम पर, क्योंकि ये मोटी roti है तो ये सेकने में थोड़ा सा टाइम लेगी। तो थोड़ी देर के लिए इसको लो फ्लेम पर कर दीजिए। हमें roti को अभी इस समय ज़्यादा नहीं सेकना है, बस लो फ्लेम पे थोड़ी देर पाँच मिनट सेकने दीजिए, पलट दीजिए roti को इस तरह से। बस अब हमें इसके ऊपर वो कलाकारी दिखानी है जिसके लिए ये roti मशहूर है। इसके ऊपर हमें चुटकी काटनी है अंगूठे और उंगली की हेल्प से, जैसे हम किसी को चुटकी काटते हैं ना <laughs> बिल्कुल वैसे ही इस पर भी हमें चुटकी काटनी है। थोड़ी सी आपको घबराहट होगी, आपको लगेगा roti गर्म है, कैसे करें ये तवे पर। तीन चार चुटकी काटिए, थोड़ा सा रुक सकते हैं, उसके बाद roti को थोड़ा घुमाइए। आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है कि हम कैसे इसमें चुटकी काटेंगे, roti गर्म तो नहीं होगी, हाथ तो नहीं जलेगा, बिल्कुल नहीं जलेगा, आराम से बन जाएगी। आप चाहें तो एक के अंदर एक इस तरह से सर्कल बनाते जाइए, आप चाहें तो इस तरह से रो बनाते जाइए, ज़रूरी नहीं है सर्कल बनाना, ऐसे रो भी बना सकते हैं। आपको जैसा मन हो वैसे ही इसमें design बना सकते हैं, पैटर्न बना सकते हैं, जितने सर्कल बनाना चाहें बना सकते हैं। चुटकी काटने से इसमें जो गड्ढे बनते हैं ना, वही इस roti की पहचान है, वही इसकी खासियत है। कितना यूनिक design है, ब्यूटीफुल। ये देखिए कितनी खूबसूरत roti लग रही है ना। अगर आप इस तरह से हाथों से इसकी चुटकी नहीं काट सकते हैं तो दूसरा तरीका भी मैं आपको बताऊंगी कि आपको क्या करना है जिससे आप इस तरह की design बना सकते हैं इसके अंदर। अब हमें क्या करना है, इस roti को पलट के भी सेकना है, लेकिन हम ऐसे नहीं सेकेंगे तवे पे। मैं आपको ट्रिक बताऊंगी कि कैसे आपको सेकना है। तो पहले आप roti को इस पे तवे पे से हटा दीजिए नीचे से, क्योंकि देखिए इतनी बढ़िया से अच्छे से सिक चुकी है। लो फ्लेम पर हमने करीब इसको सेका है सात आठ मिनट। तो इसको हम roti को तवे पे से उतार देंगे।
और तवे पर हमको रखना है ये इस तरह की जाली जो पापड़ सेकने की होती है। अगर आपके पास ये नहीं है तो दूसरा ऑप्शन भी बताऊंगी।
इस जाली के ऊपर आप इस roti को इस तरह से रख दीजिए उल्टा करके, जो सिकी हुई साइड है वो ऊपर। इससे क्या होगा कि roti तवे के टच में डायरेक्ट नहीं आएगी और बहुत ही बढ़िया सिकेगी, ऐसा लगेगा हमने roti को बेक किया है। आप चाहें तो गैस को लो करके और डायरेक्ट फ्लेम पर भी इसको सेक सकते हैं, चिमटे से चारों तरफ घुमाते हुए, रोटेट करते हुए। अभी हम इसे मीडियम फ्लेम पर सेकने देंगे, कम से कम इसको लगेंगे पाँच सात मिनट। और दूसरा ऑप्शन ये है कि अगर आपके पास वो जाली नहीं है तो इस तरह की प्लेट तो सभी के पास होती है घर में, आप इस प्लेट को इस तरह से या उल्टा करके रख दीजिए, अब roti रख दीजिए इसके ऊपर और अब ढक्कन लगा दीजिए, तो बिल्कुल उसी तरह सिकेगी, बढ़िया से हीट लगेगी और सिक जाएगी। अब देखिए दूसरा तरीका आपको चुटकी बनाने का, कच्ची roti पर ही आप चुटकी बना लीजिए इस तरह से, ताकि आपका हाथ ना जले अगर आपको डर लग रहा है तो। लेकिन बनाना बिल्कुल उसी तरीके से। देखिए कच्ची roti के ऊपर मैंने काट ली है चुटकियाँ इसकी और बहुत ही प्यारी design बन गई है। आटा हमारा बढ़िया थिक है तो आराम से ये उठ जाएगी। अब इस चुटकी काटी हुई roti को, khoba roti को मैं दूसरे तवे पे डाल रही हूँ। देखिए वो वाली roti भी हमारी सिक रही है उधर तवे पे और इसको हमने डाल दिया इस तवे पे।
लो फ्लेम पर हम बिल्कुल वैसे ही नीचे की तरफ से सेकेंगे, केवल एक साइड से। तब तक इसको चेक कर लेते हैं कि ये roti कैसी है। देखिए थोड़ी सी सिकना स्टार्ट हो गई है। अब देखिए कितना बढ़िया कलर आ रहा है ना, जैसे बेक करते हैं ना, इसकी एजेस के ऊपर कितनी अच्छी ब्राउनिंग हुई है। तो इनडायरेक्ट तरीके से सेकने से क्या होता है, roti का कलर बहुत अच्छा आता है और डिज़ाइन भी बिल्कुल वैसी ही रहती है, बिगड़ती भी नहीं है। देखिए कितनी सुंदर लग रही है ना। तो अब मैं दिखाती हूँ आपको कि ये पूरी अच्छे से सेक चुकी है roti और लगभग मेरे को 10 मिनट लगे हैं इस roti को सेकने में। ये देखिए कितना सुंदर कलर आया है, इतने अच्छे तरीके से सेकी है, जैसे तो कि हमने माइक्रोवेव में सेका हो इसको या किसी ओवन में सेका हो। चलिए दूसरी वाली roti की तरफ बढ़ते हैं। ये roti नीचे से सेक चुकी है, अब इसको उतार लीजिए तवे पे से। नीचे से देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ कितने अच्छे से सिक गई है। अब आपको क्या करना है, इस roti को रखना है बेकिंग ट्रे में या किसी प्लेट में और उसके बाद माइक्रोवेव में 180 डिग्री सेंटीग्रेड पर आप सेक लीजिए कम से कम इसको 12 मिनट के लिए या 15 मिनट भी लग सकते हैं और बहुत ही अच्छी बेकिंग होगी। तो मैं आपको दिखाती हूँ कि मैंने माइक्रोवेव में जो roti सेकी है वो किस तरह की दिख रही है। देखिए इसमें बहुत ही बढ़िया कलर आता है और ये वाली roti भी बहुत ही सॉफ्ट बनेगी, अंदर से एकदम खस्ता बनेगी। जैसे रोट होते हैं ना, रोट अगर आप नहीं समझते हैं तो रोट अनंत चतुर्दशी पर बनते हैं, थोड़े मीठे होते हैं। ये नमकीन roti है, देखिए कितनी अच्छी बन गई है। अब इस पर डालिए खूब सारा घी और जब ये खड्डे हैं ना, इन खड्डों में जब घी भर जाएगा ना तो हमारी roti और भी खस्ता हो जाएगी, अंदर तक घी चला जाएगा। देखिए अगर ऊपर एजेस पे घी नहीं लग पाए तो इस तरह से ब्रश से आप इस घी को अच्छे से फैला सकते हैं, तो ये और भी ज़्यादा सुंदर लगेगी और बहुत टेस्टी भी। ये देखिए कितना बढ़िया कलर आया है घी लगने के बाद, बिल्कुल बाटी होती है ना, बिल्कुल वैसे ही। और ये देखिए ये दूसरी वाली roti है जिसे हमने तवे पे सेका है। तो मैंने आपको दो तरीके से सेकना बताया है, तवे पे भी सेक सकते हैं, माइक्रोवेव में भी सेक सकते हैं, तवे पे भी ऐसे डिज़ाइन बना सकते हैं, चकले पे भी बना सकते हैं। घी लगने के बाद देखिए कितनी खूबसूरत लग रही है ना ये तवे वाली roti भी। मेरी कोशिश होती है आप तक आसान से आसान सी रेसिपी पहुंचाना, ताकि हर कोई घर में बिल्कुल वैसे ही बना सके जैसे मैंने बनाई है। अब इसको आप सर्व कीजिए मिक्स दाल जो बाटी के साथ खाते हैं उसके साथ सर्व कीजिए या कढ़ी के साथ इसको सर्व कीजिए। साथ में काट लीजिए प्याज और राजस्थान की खासियत है पापड़, तो पापड़ और हरी मिर्ची साथ में जरूर रखिए। मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपने कभी इस तरह की roti देखी है क्या या कभी बनाई है क्या। ये देखिए दूसरी roti भी मैंने सर्व कर दी। अब आपको बताती हूँ तरीका कि अगर आप हाथ से चुटकी नहीं काट सकते हैं तो आप इस तरह से जिससे हम roti सेकते हैं चिमटे से, उस तरह से इसके ऊपर ऐसे डिज़ाइन बना सकते हैं। ये भी बहुत ही आसान तरीका है। चाहे तो कच्ची roti भी बनाइए या तवे पे मैंने बताया था आपको, बिल्कुल वैसे बनाइए। तो घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा राजस्थान की बेहद खूबसूरत खस्ता जाडी रोटी, chutki roti या khoba roti. कमेंट करके ज़रूर बताइएगा मेरा वीडियो आपको कैसा लगा। अच्छा लगा है तो जल्दी से एक लाइक तो बनता है। सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। मेरी रेसिपी को दूसरों तक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मेरी अच्छी अच्छी रील्स अगर देखनी है तो इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हैं, आईडी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। Bye bye.